मनुओं के हाथ में खेलता पंजाब। आपको बिल्कुल आराम से बताएँगे, जिस भाई की समझ में आ जाए वो समझना और ध्यान से सुनना, थोड़ा ध्यान से एक एक बात को। आपको दो तीन दिन पहले मैंने एक बात बताई थी ना कि 6 मार्च से और 16 मार्च के बीच बीच का समय खतरनाक बताया पंजाब के लिए। कितना अच्छा खेल खेलते हैं ये, स्क्रिप्ट पहले लिख देते हैं, खेल बाद में शुरू होता है। वो स्क्रिप्ट आपके सामने है, मतलब कि मानवता को शर्मसार करने वाली जो ये घटनाएँ करते हैं ना। पहले आर्मी के साथ खेल रहे थे, अब पंजाब के साथ खेला जा रहा है और आपकी समझ में नहीं आ रहा। आपके सामने हर एक चीज बिल्कुल खुल के है। ये जो मनु भाई बैठे हैं ना, इतना जबरदस्त खेल खेलते हैं, ये तो पूरे भारत के साथ खेल देते हैं, अब तो पंजाब के साथ खेलना है, स्क्रिप्ट लिख के खेल रहे हैं ये। आपके सामने बिल्कुल एक एक बात बताएँगे, जिस साथी की समझ में आती है वो वीडियो को शेयर करना, ज्यादा भीड़ भड़ाके की जरूरत नहीं है, लेकिन समझने की कोशिश करना इस चीज को समझने की। सभी साथियों को नमस्कार, Official Deepak Fauji YouTube channel, जो साथी नया जुड़ता है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाए। आपके सामने सच्चाई और तथ्यों के साथ सच्चाई रखी जाएगी, ये नहीं कि कोई हवा में तीर मारा जाएगा, नहीं। फिर आप समझ के, सोच समझ के जवाब देना। आते हैं इनके IT cell आ जाती है कमेंट करने के लिए, लोगों को डाइवर्ट करने के लिए, उनके कमेंटों पे कोई ध्यान नहीं देना है, ये मैं पहले बता देता हूं। इग्नोर करते हो उनको, वो वैसे ही मर जाएँगे। अब सुनो ध्यान से, मणिकर्ण साहिब के अंदर घटना हुई, अटैक हुआ, तो होला मोहल्ला मनाने के लिए गए थे अपने साथी गए थे, उनके ऊपर अटैक हुआ। वहां के लोकल लोगों ने अटैक किया, लेकिन न्यूज में क्या दिखाया गया, पंजाबियों ने अटैक किया, पंजाब के सिख युवाओं ने हल्ला गुल्ला किया, यही दिखाया गया था ना। न्यूज तो यही दिखाएगी, गोदी मीडिया का तो काम यही है। जबकि हमला करने वाले कौन थे, वहीं के लोकल थे, वो बहकाए हुए लोग होते हैं, बहकाया जाता है इनको। ये एक चीज बताओ, ये पंजाब की जवानी की जा किस तरफ रही है, या तो नशे की तरफ या विदेश की तरफ। जो यहां बच गए वो बस फुकरापंथी की तरफ जा रहे हैं। इनको ना गुरु ग्रंथ साहिब का पाठ करवाओ, पकड़ के करवाओ, तब इनकी समझ में आएगा कि जिंदगी को जीना कैसे है। कल की घटना का आप सबको पता है जो हुई है श्री आनंदपुर साहिब के अंदर, जो हुड़दंगबाजी कर रहे थे, कुछ युवा हुड़दंगबाजी कर रहे थे, तेज आवाज में डीजे बजा रहे थे। होला मोहल्ला पे क्या होता है, क्या बजाया जाता है, किसी को पता है क्या? नहीं पता तो पूछो अपने बुजुर्गों से। वहां पर तुम तेज आवाज में पटाखे वाली बुलेट का वो करते हो, ए ये करते हो, हैं? वहां पर एक निहंग सिंह को मार दिया गया। क्यों मारा गया? क्योंकि उसने उनको मना किया था, भाई हुल्लड़बाजी मत करो, और विशेष तौर पर ध्यान देना, वहां लड़कियों को छेड़ा जा रहा था। तुम्हारे घर में माँ बहन नहीं है क्या? माँ बहन नहीं है? सबकी बराबर होती है माँ बहन। उनको रोका गया, निहंग सिंह ने गुस्से में आके जो अपनी कटार थी वो उनके डीजे के उसमें स्पीकर में मार दी, वही कटार निकाल कर निहंग सिंह को मार दी।
अब यहां पे पॉइंट को पकड़ना आप। पहले हमला कहां होया? हिमाचल में हुआ। अब यहां पे जब निहंग सिंह के ऊपर अटैक हुआ, नाम किसका आया? हरियाणा के युवा थे। कभी सोचा इस बारे में? सोचा है क्या? सोचो, अपने दिमाग पे जोर दो। हम जिस संयुक्त पंजाब की बात कर रहे हैं, जो अपना जोड़ने की बात कर रहे हैं, कितने दिमाग से मनु भाई इसको तोड़ रहे हैं। ये मनु भाई है ना, बड़े दिमाग से छुप के चलते हैं, छुप के डिमक की तरह छुपे रहते हैं, अंदर ही अंदर खा जाते हैं हमारे को, ये खा जाते हैं, लेकिन तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा। कब समझोगे इनके खेल को? ये जो बैठे ना तीन परसेंट बैठे, लेकिन खेलते पूरे देश के साथ हैं। कभी जाटों के साथ खेल दिया, कभी गुजरों के साथ खेल दिया, अब पंजाब के साथ खेल रहे हैं। हरियाणा जुड़ रहा था, हिमाचल को जोड़ने की कोशिश की जा रही थी, पहले हिमाचल को उधर अटैक करके तोड़ा, अब इधर से हरियाणा वालों का नाम आ गया। जो प्रदीप सिंह निहंग सिंह था, जो अपना कनाडा से आया था अभी कुछ दिन पहले, किस लिए आया था वो? या मरने के लिए आया था क्या? और वो अभी तुम्हारे को शर्म आनी चाहिए रे, गुरु की लाडली फौज का निहंग, और तुम उसके साथ ऐसा कर रहे हो। शर्म तो आई होगी थोड़ी बहुत, या बिल्कुल बेच खाई। कल को तुम तुम्हारे बाप को भी ऐसे ही मारोगे, देख लेना, किसी दिन न्यूज में आएगा यही लोग अपने बाप को मारेंगे, अपने बाप को। कोई शर्म है हया नहीं है इनको। तुमने है ना पूरी मानवता को शर्मसार कर दिया, बिल्कुल पूरी मानवता को। क्या अरे निहंग सिंह कौन है? गुरु की लाडली फौज जो तुम्हारी सुरक्षा करती है, रक्षा करती है जो तुम्हारी। क्या गलत बोला था? यही तो बोला था ना, उल्लड़बाजी मत करो भाई, बहन बेटियों को मत छेड़ो, सबकी बराबर होती है, यही बोला था। और इसकी सजा मिल गई, मिल गई ना इसकी सजा। आपको बिल्कुल आराम से बताया था, इन मनु भाइयों के जाल से बाहर निकल लो, समस्याएं बहुत हैं। ये मत समझना कि यहां यहां पे अटैक हो रहा है, आपको प्रूफ के साथ दिखा देता हूं, विदेशों में भी सिखों को टारगेट किया जा रहा है, विदेशों में भी जानबूझ के सिखों को टारगेट किया जाता है। कभी ट्रेन के अंदर, कभी जो कुत्ता पकड़ने वाली गाड़ी होती है ना, उसमें कुत्ते के सिर पर पगड़ी और डाढ़ी लगा के उसका फोटो लगा देते हैं, है नहीं क्या? आपको दिखा सकते हैं प्रूफ के साथ, वीडियो और सब कुछ है। है होता नहीं क्या ऐसा? होता है, लेकिन तुम्हारी पता नहीं कहां पे आत्मा सोई हुई है। सभी निहंग सिंहों से अपील है, या जो भी आगू तो कौन है, पंजाब के आगू हैं जो बोलते हैं हम पंजाब के भले के लिए बोल रहे हैं, उन आगुओं से मेरा एक सवाल है जो अपने आप को पंजाब के आगू बोल रहे हैं। जीरा फैक्ट्री मोर्चा लगा, तुम्हारे मुंह में बर्फ जम गई, बर्फ जम गई। चंडीगढ़ को छीन लिया गया, तुम्हारे मुंह में बर्फ जम गई। हरियाणा की एसजीपीसी अलग कर दी गई, तुम्हारे मुंह में बर्फ जम गई। ये जो पंजाब के अपने आप को भला करने वाले बोलते हैं ना, और जो फलानी किस किस की जय बोल रहे हैं, कभी अमित शाह की जय, कभी मोदी की जय, और मोदी ये करेगा और अमित शाह ये करेगा, उन्हीं के बारे में बता रहा हूं मैं। हरियाणा के बारे में कभी नहीं बोलेंगे, जोड़ने की बात कभी नहीं करेंगे, इनके मुंह में बर्फ जमी हुई है। अभी मोहाली में मोर्चा लगा हुआ है, इनके मुंह में बर्फ जमी हुई है। मणिकरण साहिब में अटैक हुआ सिखों के ऊपर, इनके मुंह में बर्फ जमी हुई है, बिल्कुल भी एक शब्द भी नहीं बोलना चाहते ये। अभी जो निहंग सिंह के ऊपर अटैक हुआ है, इनके मुंह में बर्फ जमी हुई है। हाँ, ये, ये जरूर बोल देंगे, आ गया विदेश से अमृतपाल सिंह, इसको बाहर भगा देंगे, ये कर देंगे। मेरा चैलेंज, मेरा कौन सा चैलेंज कर रहे हो तुम? कौन से आगू हो तुम पंजाब के?
तुम्हारे को शर्म आनी चाहिए, बेशर्मो, रहते पंजाब में हो, खाते पंजाब का हो और फिर पंजाब की ही जड़ें काट रहे हो। मैंने बताया था ना पहले, इलाज इस दीमक का करो जो दीमक पंजाब के अंदर लगा हुआ है। ये दीमक खेल लेगा, ये जो है ना मनुओं का दीमक है, ये दीमक खा जाएगा पंजाब को। आधी जवानी पंजाब की विदेशों की तरफ जा रही है, आधी नशे की तरफ जा रही है, बचे कुचे अगर दूसरे रास्ते से जाते हैं वो पानी में डूब कर मर जाते हैं। कहां जाए भाई पंजाब? कौन बोलेगा फिर पंजाब के लिए? कोई आकर पंजाब के हकों के लिए बोलता है उसको टारगेट करना शुरू कर दो, टारगेट करना शुरू कर दो उसको। बेशर्मी की एक हद होती है, वो हद पार हो चुकी है, हद पार होगी वो बेशर्मी वाली। कमाल हो गया यार, कोई मतलब बोल के ही खुश नहीं है। संयुक्त पंजाब हमारा हिस्सा है, हमें हमारा संयुक्त पंजाब चाहिए, हमें हमारा ਖ਼ਾਲਸਾ ਰਾਜ चाहिए, हमें हमारा महाराजा रणजीत सिंह वाला ਖ਼ਾਲਸਾ ਰਾਜ चाहिए है। लेकिन बोलेगा कौन? बस अपना चुपचाप रहो। एक दूसरे की टांग खिंचाई बड़ी जबरदस्त करते हो तुम लोग, टांग खिंचाई एक दूसरे की बड़े आराम से कर देते हो ये तो तुम। क्यों इसमें माहिर हो तुम लोग, माहिर हो इसमें तुम लोग। हद होगी यार, बिल्कुल ही मानवता को शर्मसार करने वाले काम कर रहे हो। इतने आराम से आपको समझाया जा रहा है, इतने प्यार से आपको बताया जा रहा है। करो टारगेट, कौन है ये दीपक फौजी? करो टारगेट। कितना करोगे टारगेट? क्या सोच रहे हो तुम? मतलब गलत कमेंट करोगे या मेरे वीडियो पर गलत मीम्स बनाओगे, बोलना छोड़ दूंगा मैं। संयुक्त पंजाब हमारा अधिकार है, दादा छोटू राम वाला संयुक्त पंजाब, महाराजा रणजीत सिंह वाला वो ਖ਼ਾਲਸਾ ਰਾਜ, वो हमारा संयुक्त पंजाब, दशम पिता गुरु गोविंद सिंह जी महाराज वाला पंजाब, वो पंजाब हमारा है। और ये मन्नू चन्नू मन्नू टन्नू ये आकर हमारे को बताएंगे कि हमारे को अलग रहना है या इकट्ठा रहना है। हम इकट्ठा रहना चाहते हैं, इकट्ठा रहना चाहते हैं हम। मनुओं के कहने से हम अलग नहीं होंगे। समझ लिया जाना इस खेल को, समझ जाना। जितने भी जो भी है ना, पहले इस दीमक को साफ करो जो पंजाब के अंदर दीमक लगा हुआ है। ये खा गया पंजाब को, खा खोखला कर दिया पंजाब को। जो अन्न का कटोरा होता था ना पूरे भारत का पंजाब, वो खोखला कर दिया, भिखारी बना रहे उस पंजाब को। समझो इस कहानी को, अगर समझ में आती है तो। नहीं समझे तो फिर भाई आप अपना देख लेना क्या करोगे। आपको एक एक चीज आराम से बताते हैं। और हाँ, एनआरआई भाइयों के लिए भी स्पेशल ना आपको बताएंगे, वीडियो के जरिए बताएंगे। संभालो भाई पंजाब को, अपील है आप लोगों से भी, निहंग सिंहों से जितने भी हैं, बाबा राजा राम सिंह, बाबा मान सिंह, बाबा तरसेम सिंह बोरावाली जी, संभालिए पंजाब को। पंजाब खत्म होता जा रहा है, संभालो पंजाब को, पंजाब को खत्म होने से बचाओ, नहीं तो ना इतिहास में पढ़ा जाएगा एक ऐसी योद्धा कौम थी। संभालिए पंजाब को, नहीं चाहते हम ऐसा, नहीं चाहते। हमारे भाई है, हमारा बड़ा भाई है, अलग जरूर हुए हैं लेकिन दिलों से अलग नहीं है, ये बता दिया आपको। जिस साथी की समझ में आता ना वही वीडियो को शेयर करना, ना समझ थोड़ा दूर ही रहना। और ये पंजाब के जो युवा या हरियाणा के युवा जो ये हुल्लड़बाजी करते हैं, इनसे अपील है, सुधार करो अपने आप में, सुधार, अपने रोजगार की तरफ ध्यान दो। इस हुल्लड़बाजी में कुछ नहीं होगा। जब तुम्हारी उम्र थोड़ी ऊपर चली जाएगी ना, तीस प्लस हो जाएगी, चालीस प्लस हो जाएगी, तब तुम सोचोगे ना, तुम पछताओगे, सिवाय पछताने के कुछ नहीं बचेगा तुम्हारे पास। मत बर्बाद करो इस हरियाणा पंजाब को, बर्बाद मत करो।
ये बता दिया, दूसरे के बहकावे में आके ऐसा मत करो। ये एक अपील आप सभी से। सभी साथियों को राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाना भाई। वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आपकी है, सच्चाई रखने की जिम्मेवारी हमारी है। सच आपके सामने रखेंगे। हर चीज़ में हम अगर फतेह हो जाएँगे, अगर हम इकट्ठे रहेंगे, संयुक्त रहेंगे तो। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।